सभी दोस्तों को नमस्कार है। दोस्तों आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे 80 लीटर प्रति हवर्स पानी को ठंडा करने वाले वाटर कूलर में हम कौन सा कंप्रेसर लगाएं और 100 लीटर वाले प्रति हवर पानी को ठंडा करने वाले वाटर कूलर में हम कौन सा कंप्रेसर नंबर लगाएं। मैं आपको इन दोनों में आप कौन सी कैपिलरी यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा और बेल आइकन के बटन को भी अवश्य ही प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरा आने वाला हर लाभदायक वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। सबसे पहले आपको यह जानना चाहिए कि हमारे जो वाटर कूलर होते हैं दोस्तों वो हाई बैक प्रेशर एप्लीकेशन वाले उपकरण होते हैं। उन पर हमें हाई बैक प्रेशर वाले कंप्रेसर का ही इस्तेमाल करना चाहिए और हमेशा वाटर कूलर में दो कैपेसिटी आपको मिलेगी। एक कितने लीटर प्रति हवर्स पानी को ठंडा करेगा ये वाटर कूलर और इसमें कितने लीटर स्टोरेज पानी हम कर सकते हैं। इसलिए आपको सबसे पहले यह जानना चाहिए कि आपको क्या पैरामीटर देखना है। हमें पैरामीटर देखना है कि वाटर कूलर कितने घंटे में कितना पानी ठंडा कर रहा है, उसी के हिसाब से हमें कंप्रेसर का चयन करना चाहिए। तो अगर आप 80 लीटर वाले वाटर कूलर में कंप्रेसर लगा रहे हैं तो आप लगा सकते हैं टी वाई ए चौवालीस पचहत्तर कंप्रेसर वाई के एस। ये टिक्कम शाह कंपनी कंप्रेसर है और इसमें आप जो कैपिलरी इस्तेमाल करेंगे दोस्तों वो होगी जीरो पॉइंट जीरो पचपन की ग्यारह फुट एक कैपिलरी। और अगर आप 100 लीटर वाले वाटर कूलर में कंप्रेसर लगाना चाहते हैं तो इसमें आप लगाएंगे टी वाई ए चौवालीस निवासी एट नाइन। यह कंप्रेसर आप 100 लीटर प्रति हावस पानी को ठंडा करने वाले वाटर कूलर में लगा सकते हैं। इसके अलावा आप एक कंप्रेसर और लगा सकते हैं 100 लीटर वाले वाटर कूलर में, जिसका मॉडल नंबर है के सी जे चार सौ अठानवे एच ए जी। ये दोनों कंप्रेसर आप 100 लीटर वाले वाटर कूलर में लगा सकते हैं। इसमें जो आप कैपिलरी इस्तेमाल करेंगे दोस्तों वो होगी जीरो पॉइंट जीरो साठ की दस फुट एक कैपिलरी। तो दोस्तों ये था डाटा 80 लीटर वाले और 100 लीटर वाले वाटर कूलरों में हम कौन-कौन से कंप्रेसर लगा सकते हैं और कौन से कौन से कैपिलरी नंबर लगा सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आपके लिए आगे भी ऐसे ही लाभदायक वीडियो लाता रहूँगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।